Hello friends, welcome to my YouTube channel U K video world. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ uttarakhand में मछली पालन का व्यापार आप कैसे शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज के टाइम में मछली पालन का जो व्यापार है वो काफ़ी प्रॉफिटेबल साबित हो रहा है, क्योंकि उसमें लागत कम है और प्रॉफिट जो है आप पाँच से दस गुना तक ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। तो बताते हैं आपको मछली पालन करने की प्रक्रिया के बारे में। तो इसके लिए सबसे पहले आपको तालाब या टैंक का निर्माण करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको ज़मीन की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको साइट सेलेक्ट करते टाइम ये ध्यान देना ज़रूरी है कि वातावरण और जगह का जो है मछली पालन में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो सर्दियों में या जो ठंडे इलाके होते हैं वहाँ पे मछली का आकार जो है ना वो स्लो स्पीड से बढ़ता है। तो आपको कोशिश ये करनी है कि तालाब का जो निर्माण है वो सर्दियों के टाइम में तो आप करवा लें और गर्मियों के टाइम पे जो है आप मछली पालना स्टार्ट कर दें। तो आ, कैसे आपको पॉन्ड डिज़ाइन करना है और कंस्ट्रक्शन कैसे करना है वो बताते हैं आपको। तो तालाब या टैंक का जो निर्माण है ना वो आप कई तरीक़ों से कर सकते हैं। तो उसमें क्या होगा कि आपका अगर आपको मेहनत कम करनी है, टाइम कम लगाना है, तो आप डायरेक्ट जो है मार्केट से प्लास्टिक के बड़े बड़े टैंक खरीद लो। लेकिन अगर आपको अपनी ज़मीन पे इसका निर्माण कराना है तो फिर मशीन की सहायता से आप जो है तालाब के आकार का वहाँ पर एरिया जो है बना सकते हैं। और अगर आपका लेकिन बजट कम है और आप ये सब चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते तो सिंपल जो आपके घर में फावड़ा होता है ना उसको उठाइए और वहाँ पर जो है अपनी जगह जहाँ पर है आपकी वहाँ पर खोद कर जो है तालाब के आकार का निर्माण कर लो। और निर्माण के बाद ना उसमें ब्लीचिंग पाउडर और मिट्टी में चूना डालना मत भूलना। उससे क्या होगा कि जो मछलियों को हानि पहुँचाने वाले जो भी कीट पतंगे होंगे ना वो मर जाएंगे। अब fish सिलेक्शन कैसे करना है, मतलब fish की कौन सी ब्रीड लेनी है वो कैसे सेलेक्ट करना है। तो इंडिया में जो मोस्टली ब्रीड जो अवेलेबल होती है ना fish की वो होती हैं कटला हो गया, मुरैल हो गया, हिसला हो गया, टूना। तो ये जो प्रजातियाँ हैं ये ईजिली अवेलेबल होती हैं, कॉस्ट कम होती है। तो आपको भी यही कोशिश करनी है कि इनमें से ही किसी एक को सेलेक्ट कर लो, क्योंकि ये वातावरण और परिस्थितियों के हिसाब से भी अपने आप को ढाल लेती हैं। अब आपको इस business को स्टार्ट करने की जब आपने सोच लिया तो आपको ये भी ध्यान देना है कि इसमें मेंटेनेंस भी आपको सही से रखना पड़ेगा, उसके बाद ही ये business जो है आपका चल पाएगा। और पानी की जो गुणवत्ता है ना वो भी आपने बनाए रखनी है, मतलब ये नहीं कि गंदा पानी डाल दिया है, साफ़ पानी जो है आपको आ, बनाए रखना है। उसके लिए आपको तालाब को जो है कम से कम वीक में एक बार ज़रूर साफ़ करना होगा। और ये प्रक्रिया जो है ना, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जो पानी है आपका उसकी पी एच वैल्यू का आपने ध्यान देना होगा। P H value seven to eight के बीच में होनी चाहिए, सेवन टू एट के बीच में एडजस्ट कर लेनी चाहिए आपको। ऐसा करने से मछलियों को साफ़ पानी मिलेगा, दूसरा उनका प्रोडक्शन भी बढ़ जाएगा। अब बात आती है fish farming के लिए आपको क्या-क्या इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो पहला तो मैंने आपको बता दिया कि या तो आर्टिफिशियल पॉन्ड्स जो होते हैं या प्लास्टिक के बड़े-बड़े टैंक होते हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है अगर आप खुद से ज़मीन में कंस्ट्रक्ट नहीं करवा रहे हैं तो। और दूसरी चीज़ जो आपकी आती है, अब पॉन्ड का जो मतलब जो भी प्लास्टिक पॉन्ड आप खरीदेंगे ना उसका कॉस्ट इस बात पर डिपेंड करेगी कितने बड़े साइज का आप ले रहे हैं। दूसरी चीज़ आती है पानी की, जो मैंने बताया गुणवत्ता चेक करने के लिए आपको उसके लिए भी आपको एक इक्विपमेंट खरीदना पड़ेगा। तीसरी चीज़ आती है आपकी पंप और पाइप हो गया। पंप जो है आपका मतलब कॉस्ट उसकी अराउंड आपकी तीन हज़ार के आसपास, और मतलब तीन हज़ार से कुछ लाख तक भी होती है, तो आपको जो भी आपका बजट है उसके हिसाब से आपने ख़रीद लेना है। साथ में पाइप ले लेना है। पंप का यूज़ आपका किस में होगा, पानी जो आप भरेंगे तालाब में या जो खाली करेंगे तो उसके लिए आपका पंप यूज़ होगा। और उसके अलावा जो मछली पकड़ने के लिए आपको जो इक्विपमेंट चाहिएगा वो भी सौ रुपये के आसपास आपका आ जाएगा। तो टोटल मिला के अगर हम बात करें, अगर आप इसको एक मतलब अच्छे स्केल पे अगर स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो लगभग दो लाख तक का खर्चा आपका आ जाएगा। तीस से पचास हज़ार में तो आपका तालाब का सेटअप तैयार हो जाएगा। फिर अ, मछली की जो ब्रीड हो गई वो सब, और खाना पानी बिजली का मिला के एक से डेढ़ लाख मान के चलो, तो दो लाख रुपए तक का टोटल खर्चा आ जाएगा अच्छे स्केल पे अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो। उसके बाद आपका आता है कि किन किन तरीकों से आपका जो है fish farming की जा सकती है। तो मेनली तीन तरीके होते हैं। एक पिंजरा विधि होती है, केज सिस्टम, एक पॉन्ड सिस्टम हो गया, और एक आपका indoor fish farming होती है। तो केज सिस्टम में तो सिंपल वही होता है यार, जैसे आपका समुद्र है, नदी है, वहाँ पे पिंजरा लेके गए, उसमें फंसा लिया, वो सब आपका आ जाता है। केज सिस्टम में सबसे इजी वे होता है ये। और दूसरा होता है पॉन्ड सिस्टम। पॉन्ड सिस्टम में आपको खुद से कृत्रिम जो है पॉन्ड बनाना है, वहाँ पे उनका मेंटेनेंस वगैरह पे ध्यान देना है। तो इसमें थोड़ा खर्चा ज़्यादा होता है लेकिन प्रॉफिट भी फिर उतना ही अच्छा होता है। indoor fish farming में क्या होता है कि अगर आप घर पे ही किसी जगह में या किसी बंद जगह में मछली पालन करना चाहते हैं तो वो फिर indoor fish farming के नाम से जाना जाता है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि उनके रहने के लायक का वातावरण तैयार करना पड़ेगा। तो उसके लिए भी एक इक्विपमेंट आता है जिससे आप रूम के टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा मछलियों के हिसाब से। तो जब भी मतलब indoor fish farming करने की सोचे तो वहाँ पे ये ज़रूर देख लेना कि मतलब इलेक्ट्रिसिटी और पानी की अच्छी सुविधा मौजूद हो वहाँ पे, जहाँ पे भी आप स्टार्ट कर रहे हो। और fish farming का देखो एडवांटेजेस तो मैंने आपको बता ही दिए कि बहुत ज़्यादा हैं। इस व्यापार में लगातार मतलब तेज़ी हो रही है, दर्ज की जा रही है, लागत कम आती है और प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होता है। फिर fish farming का लाइसेंस की अगर बात करें तो देखो कोई भी business अगर आप स्टार्ट करते हो ना तो उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर लेना ज़रूरी है आजकल। तो उसके लिए आपको क्या है, उद्योग आधार नाम दिया है, वो फॉर्म भरना पड़ेगा। और जो एम एस एम ई मंत्रालय होते हैं उसके किसी भी सरकारी कार्यालय में जाके आप पंजीकरण जो है करा सकते हैं। तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स बता देंगे वो क्या-क्या चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह की ज़रूरत होती है। तो फिर आपको एक रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया जाएगा, उसका यूज़ आप कर सकते हो। अगर आपको कोई सब्सिडी है या फिर कोई लोन लेना है तो वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन और अगर आप समुद्र या नदी में अपना ये business स्टार्ट करना चाह रहे हो तो फिर आपको सरकार से ना नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी लेना पड़ेगा, वो भी ज़रूरी है। तो दोस्तों इस तरह से हम fish farming ना कर सकते हैं। स्मॉल स्केल, लार्ज स्केल, ये आप पर डिपेंड करता है आप किस तरीके से मतलब स्टार्ट करना चाहते हैं। अपने बजट के हिसाब से जो है आप कोई भी टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। तो और अगर घर पे स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो फिर टब या प्लास्टिक जो लिया है आपने, टब या प्लास्टिक का जो भी कृत्रिम तालाब लिया है उसको अपने घर पे भी स्टार्ट करोगे तो घर के छत पे भी उसे स्थापित कर सकते हो, या फिर किसी कमरे में आप आ, उसको आ, मतलब स्थापित कर सकते हो। वो आप पे डिपेंड करता है आप कितना खर्चा इस पे करना चाह रहे हो। फिर आता है मार्केटिंग। मार्केटिंग करनी बहुत ज़रूरी है। fish farming का आपने सोच लिया, business स्टार्ट कर दिया, आप बेचोगे कहाँ ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आप स्टेट के बाहर भी बेच सकते हो, स्टेट के अंदर भी बेच सकते हो। अगर आपने छोटे स्केल पे स्टार्ट किया है तो फिर आप बाहर तो बेचोगे नहीं, अपने ही किसी आसपास के एरिया के जो दुकानदार हैं या होटल वाले हैं उनसे बात कर सकते हो, उनको अच्छे दामों पे जो है अपनी फिशेस बेच सकते हो और काफ़ी मुनाफा कमा सकते हो। और वैसे भी उत्तराखंड में तो काफ़ी ज़्यादा मतलब इसका जो है ना मछली पालन का काफ़ी अच्छा स्कोप है और काफ़ी लोग उससे अच्छा पैसा कमा रहे हैं। ट्राउट मछली एक ऊंचे पहाड़ी एरियाज़ में हो रही है, उसकी तो कीमत पंद्रह सौ से दो हज़ार तक भी है बाज़ार में। तो आप सोच सकते हो कि मतलब कितना अच्छा मतलब ऑप्शन है ये। अगर आप अच्छे से मेहनत से जो है अपना business स्टार्ट करते हो तो आपको प्रॉफिट जो है वो डेफिनेटली होगा ही होगा। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो हमारा fish farming के ऊपर। तो अगर आपको कोई क्वेश्चंस पूछने हैं, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं हमसे। और इसी तरह नए नए business ideas पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और शेयर भी ज़रूर करें। चलो, thank you.